हे गाईज मेरा नाम है रायान आज की वीडियो में कुछ रियलिस्टिक आर्सीस के बीच में मैं फाइट कराने वाला हूँ तो मेरे पास बहुत सारी रियल जैसी दिखने वाली आर्सीस है जैसी कि यह एक जिमनी है यह एक आटो रिक्षा भी है मेरे पास आज बहुत जादा होगी जिमनी और आटो रिक्षा के बीच में देखते हैं कि इस दोनों में से कौन है सबसे जादा पावर्फल और यह जीप भी है मेरे पास यह जीप जैसी दिखाई देती है तो यह देखो गाई यह मेरी सबसे जादा फेवरेट आर्सी कार है यह BMW i4 कौन से प्लाट सी कार चलो गई जेके करके सबको अनबॉक्स करते हैं फिर कराते हैं सबके बीच में फाइट देखेंगे आज कौन जीता है लेट स्टाट सबसे पहले आटो रिक्षा को अन्बॉक्स करते हैं आटो रिक्षा मैंने दो साल पहले खरीदा था आज भी मैं इसको यूज कर रहा हूँ भाई आज भी यह पर्फेक्ट तरीके से काम कर रहा है यह बहुत स्पीड से चलता है और इसके अंदर पावर भी बहुत जादा दी गई है हमारे आटो रिक्षा को मैं यहां से आपको एक बार निकाल के बता दे तो इसको मैंने शायद आट सो रुपय में खरीदा था बॉक्स को मैंने ओपन कर लिया है यहां पे देख लो यह है हमारा ग्रीन एंड यलो कलर का आटो रिक्षा भाई साब काफी जादा रियल आटो रिक्षा जैसा दिखाई देता है पीछे की तरफ मेरा भारत महान बोलके भी दिया गया और तोर इसके अंदर मट फ्लैप्स भी दिये गए यार ताकि कीचड वगरा इसके उपर ना सके यहां पे इसके वील्स है बहुत ही छोटे छोटे से वील्स दिये गए पीछे भाई साब इसके अंदर साइलनसर भी लगा हुआ है अंदर देखो यार यहां पे सीट्स भी दी गई है प्लास्टिक की सीट्स है पर इसके अंदर एक कमी मेर को लगती है गाईस वो है इसकी बैटरी इसके अंदर हम लोगों को डालने पड़ते हैं सेल्स देख लो रीचारजबल बैटरी नहीं मिलती है यह ओटो रिक्षा के साथ तो यह रहा इसका रिमोट कंट्रोलर बहुत ही छोटा सा रिमोट मिलता इसके साथ यह रहा इसका एंटिना अब यह जीप को अंबॉक्स करते हैं यह जीप तो यह ओटो रिक्षा से भी ज़्यादा रियल लग रही है इस जीप के साथ यह ऊपर का कवर भी मिलता इसको लगाएंगे तो यह पक्का पुलीस जीब जैसी ही दिखाई देती है यहाँ से मैंने इसको निकाल लिया है यहाँ पे इसकी बैटरी बगेरा भी दी गई है तो पहले मैं आपको जीब दिखा देता हूँ इसके साथ बहुत सारे अटाश्मेंट्स मिल जाते है यह रहे इसके अटाश्मेंट्स यह एक जो अटाश्मेंट्स है यहाँ पे लगेगा एक अटाश्मेंट्स सामनी की तरफ लगेगा और यह कवर जो है इसके उपर इस तरह से फिट हो जाएगा तो यार ये सामने किया part इसका damage नहीं होगा तो सामने देखो headlight दिये गा है, indicator दिये गा है ये proper तरीके से काम भी करते है overall दिखने में काफी सदा real दिखाई दे रही है सामने की तरफ दो seats है, यहाँ पर steering है side में देखो इसके साथ कुछ tools भी मिल जाते है इस तरफ एक tool है, और इस तरफ भी यहाँ पर axe लगी हुई है पीछे से यह इस तरह की दिखाई देती है, यहाँ पर एक fuel can भी लगा हुआ है नीचे से देखो आर यह जो Jeep है completely four wheel drive पे चलती है और यह है इसका remote controller, remote बहुत ज़्यादा advance है इसका यहाँ पर देखो, चार buttons है, एक knob है, एक और switch है यह इसकी steering है, steering बहुत ज़्यादा tactile है तो अब unbox करते हैं गाईज, मेरी सबसे ज़्यादा favorite BMW i4 Concept RC car को बोक्स को मैंने open कर लिया है, यह देखो गाईज, आचुकी है अपनी एकदम खतरनाक वाली BMW i4 Concept RC car कलर भाई साब एकदम तबड़ा वाला इसके उपर लगा हुआ है, देखो गाईज, क्या ही चमचमार यह भाई, नाइट बे इसको चलाएंगे तो और भी ज़्यादा मज़ा आ जाएगा इसके डोर्स हम लोग open और close कर सकते हैं, दोनों डोर्स open और close हो जाते हैं, इस तरह के wheels इसके अंदर दिये गए हैं, wheels भी देखार कितने ज़्यादा realistic और कितने ज़्यादा fantastic दिखाई दे रहे हैं, सामनी की तरफ से यह इस तरह की दिखाई देती है, क्योंकि यह एक electric car है, यहाँ पर आपको grill देखने को नहीं मिलती है, तो यहाँ पर BMW का logo दिया गया है, सामने bumper है, laser headlights इसके अंदर लगाए गए हैं, और यह proper तरीके से काम भी करते हैं, अब unbox करते है Suzuki Jimny को, यह खोल दिया मैंने box को, यहाँ पर इसकी user guide है, और यह रही है हमारी maruti Suzuki Jimny RC car, जिमनी क इसकी भी डिक्की जो ओपन नहीं होते हैं, क्योंकि यह पूरी तरीके से seal है, तो यह इसके अंदर तो डिक्की होती ही नहीं है, तो यहाँ पर मैं size की बात करूं तो यह जिमनी और अपनी यह जो Jeep है, दोनों बिल्कुल सेम लग रहे हैं, एक बार दोनों को side by side रखके भी इसकी बात करूं तो यह जिमनी काफी जादा भारी वर्कम है, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी चीजें लगाई गया है, ताकि यह रियल जैसी दिखाई दे सेके, तो चलोगा इस फटाफट से भी कराते हैं, इन चारों के भीच मैं fight देखे हैं, आज जिमनी जीतती है, फ बिलकुल रियल आटो रिक्षा जैसा ही दिखाई दे रहा है, अब इसको मैं थोड़ा सा ओफ रोड में लेके चलता हूँ, आफ रोड में देख़ा है, यह पर जस्ट मैं इसको थोड़े से पानी के अंदर रखा था, पर यह बिलकुल भी नहीं चल पा रहा है, बस इसकी ज अर्माल तरीके से चल सकती है, अब मैं इसको ओफ रोड में लेके आ चुका हूँ, देखते हैं गाईस, यह इतने गहरे कीचड में से निकल पाती है, यहाँ पर मेरे को लगा था कि यह फज़ा है, जैसे ही मैं इसके अंदर हाई गेर लगाया है, बहुत आराम से यह कीचड में से भी निकल चुकी है भाई, इतने जादा गहरे है पानी में और इतने जादा गहरे है कीचड में, मैंने बिल्कुल भी नहीं सुचा था कि यह इतने आराम से चलेगी, इसका सस्पेंशन देखो कितना मस तरीके से काम कर रहा है, और यह कार बहुत जादा पानी में भी चल सकती है, क्योंकि यह पूरी तरीके से वाटर प्रूफ कार है, भाई, मान गए जिमनी की कैपेबिलिटीस को, अब यह जीप को भी चला के देख लेते हैं, इसके अंदर भी जिमनी जैसा ही रिमोट दिया गया है, देखो बहुत ही हैंडी सा रिमोट देखने को मिलता है, रोड के उपर तो भाई, इसकी गंडॉलिंग बिल्कुल जिमनी जैसी है, और यह बहुत स्पीड से भी चल रही है, अब इसको ओफ रोड में उतारते हैं, इस देखते हैं, यह इतने गहरे पानी में चल पाती है, यानि कीचड में तो बहुत अच्छे तरीके से चल रही थ इसका लुक देखूँगाई, कितना जादा प्रीमियम है, अंदर का इंटीरर वाईट कलर का होनी के कारण यह कार बहुत ही जादा कमाल की दिखती है, जब रोड पे चलती है तो तो गाई, सबसे पहले जीप और जिमनी के पीच में कराते हैं, रेस देखते हैं, रोड पे क जीब को ओवर्टेक कर लिया है और यह बहुत जादा आगे निकल गई आप देखते हैं जीब इसको ओवर्टेक कर गया निकल पाती है यहाँ पर जीब के अंदर भी मैंने गेर चेंज कर दिया पर गेर चेंज करने के बावजूद भी देखूगाई यह जिमनी से आगे नहीं निकल पारी है यहाँ पर जीब जीट चुकी है रेस में अब एक बार इन दोनों के बीद में ऑफ रोड में भी रेस करा के देखते हैं गाइस कौन जीब ता है जीब को जैसे ही मैंने पानी के अंदर चलाने की कोजिश किया है जीब की स्पीड यहाँ और भी ज्यादा स्लो होने लगी है क्लियरली ओफ रोड में भी जीमनी जीट चुकी है रेस को जीमनी जीब से तो बहुत आराम से जीट गई थी अब देखते हैं क्या यह मौडिफाइड ओटो को हरा पाती है आने रेस में क्यूंकि मैंने इसको बहुत अच्छे तरीकर से भी मौडिफाई कर सेकंड गेर डालने के पास भी जीमनी इसके आसपास में भी नहीं पहुंच पार यह क्यूंकि इसके अंदर मैंने थोड़ी सी हाई कैपैसिटी की मोटर लगाई थी तो भाई इसी वज़े से आटो रिक्षा हरा चुका है जीमनी को रेस में यह मौडिफाइड आटो जीमनी पूरी कोशिश कर रहा था पर बीम डबलू भाई इससे भी जादा पाउरफल इससे भी जादा तेज है देखुए जैसे ही मैंने इसके अंदर फुल ट्रिगर प्रेस किया है बीम डबलू काफी जादा आगे निकल गई है और टो रिक्षा इसके आसपास में भी नजर तक निया रहा है क्लियरली बीम डबलू जी चुकि है रेस खो अब जिमनी की रेस कराते हैं जंगल सफारी ओफ रोडर राशी कार के साथ देखते काई इन दोनों में से कॉन जीत आ है क्यूंगी जंगल सफारी ओफ रोडर सिर्फ ओफ रोड में से लाने के लिए ही बनाई गई यहां पे भी जमनी काफी जादा आगे निकल गई है मैंने नहीं सुचा था ही गाइज यह जमनी इसको भी हरा देगी बहुत जादा असानी से यहां पे देखू गाइज बहुत इसली जमनी हर एक टर्रेन में चल सकती है पर इसकी स्पीड थोड़ी सी कम है अब जमनी का पाव जासली ही है यह ज़्लक्त इसकेंड फॉष्ट घ意 है इसकेंड गियर में तो है इसकेंड कमाल कर के लिग डिया है मैंने बिल्कुल भी इसंग बाहरी वरकम ट्रांसपोटर ट्रगो कह जाएगी यह तेओ ऐसी क्यों जबास्पाट रिक्षा भी यह ट्रांसपोटर ट्रगों पता नहीं आप क्या हो गया इसको बिल्कुल भी आगे मूव नहीं कर पा रही है मतलब गाई मेरे को वापस से मॉडिफाइब करके भाई इसकी सारी चीज़ें चेंज करनी पड़ेगी अब देखते हैं यह मिलिटरी जी ट्रांस्पोटर ट्रक को खेंच के लेके जा पाती है यहां पर बहुत आराम से खेंच के लेके जा रही है पर इसकी स्पीड देखो है जिमनी की मुकाबले में थोड़ी सी कम है बागी यह कार भी बहुत ज्यादा पाउरफल है वेट खेंचने के मामले में अब होगी गाईज आमने सामने वाली फाइट जिमनी वर्स आटो रिक जिचता है जीमनी वई टा के लेके जारी है आटो रिक्शा को देखो है आपर कुछ भी नहीं कर पा रहा है जैसे ही मैंने सेकंड गेर लगा आ अब तो वाईशको यह बहुत खातरनाक तरीके से घजीट के लिए के जा रही है क्लियरली जिमनी पाउरफल है आटो रिक्षा के मुकाबले में अब जिमनी के हमने सामने वाली फाइट कराते हैं यह खतरनाक सी BMW i4 के साथ देखते हैं जिन दोनों में से कौन जिता है BMW भी बहुत जादा पाउरफल आर्सी कार है इंपक्त दोनों के उपर एकदम बराबर वाला लगा है यहाँ पर जिमनी फोर विल ड्राइव होनी की कारण BMW को काफी आराम से पीछे ढख ले जा रही है और BMW यहाँ पर हार चुकी है पुश बैक में अब आमने सामने वाली फाइट कराते है जीप वर्सस जिमनी के बीच में देखते हैं इन दोनों में से कौन जीता है जीप को जीप का पोनट खुल चुका है और इसकी बैटरी शाहिद हिल चुकी है अंदर की इस वज़े से गाइस देखो यह ज़ादा पावर नहीं चनरेट कर पा रही है इसी बात का फाइदा उटा कर जीप को पीछे डगले जा रही है जीप यहां पर ब्रेक्स भी लगा चुकी है फिर भी यहां पर जीप जीप को हरा दिया है बहुत आसानी से अब जीपनी की पुछ बैक कराते है जंगल सफारी ओफ रोडर आर्सी कार के साथ देखते हैं जिन दोनों में से कौन जीता यह जंगल सफारी ओफ रोडर आर्सी कार बहुत जादा बड़े साइस की है जीपनी के मुकाबले में यहां पर देखो वाइस जिमनी ने इसको दीरे-दीरे करके पीचे टेकिलना चालू कर दिया है यकीन नहीं हो रहा है इस मेरे को तो जिमनी इतनी जादा पाउरफुल RC कार है पर आप ये जंगल सफारी RC कार को जरा सा भी इग्नोर नहीं कर सकते हो गाइस क्योंकि ये ओफ रोड किंग है देखो जैसे जिमनी चल रही थी इतने गहरे कीचड में और पानी में ये जंगल सफारी ओफ रोडर RC कार भी चल सकती है बस इसकी स्पीड थोड़ी सी कम है जिमनी के मुकाबले में आप मुझे नीचे कमेंट करके बतों आपको ये सभी आर्ची कार्श में से कौन जी कार अची लगी चलो भी मैं दे देता हूँ शॉट आउट पहला नाम है अभी सुमन अनिकेद स्रीजन धुरवस साहीन वसीम नफीस मंजीत नीरज तैंक्यू दोस्तों इस नेचे कमेंट को निकलिया कर दोस्तों आपको भी चाहिए शॉट आउट तो इस वीडियो पर कर देजे लाइक नीचे कर देजे कमेंट बाई बाई दोस्तों